Hello everyone, good morning all of you. आप सभी लोगों का हमारे official YouTube channel Nishant GS research centre में स्वागत है। डियर स्टूडेंट्स, हम लोग आप आज यहाँ पर अतिपरवलय के बारे में डिटेल में अध्ययन करने वाले हैं। तो आइए हम आपको बताते हैं कि hyperbola क्या है। तो hyperbola एक्चुअल में उसमें दो पैराबोला का शेप छिपा हुआ है। देखिए, ये जो फिगर आपको दिख रहा है यही एक्चुअल में hyperbola होता है। ये इसका फोकी होता है सी कामा जीरो, एक फोकी यहाँ होता है माइनस सी कामा जीरो, ये इसका वर्टेक्स शीर्ष होता है माइनस ए कामा जीरो, ये वाला पॉइंट्स, और ये होता है ए कामा ए कामा जीरो। तो हम लोग जब इसका डिफिनेशन करते हैं तो हम लोग कहते हैं, देखिए इसको हम लोग कहते हैं अनुप्रस्थ अक्ष, अनुप्रस्थ अक्ष, या इसी को हम लोग इंग्लिश में कहते हैं ट्रांसवर्स एक्सिस। और ये जो होता है इसका संयुग्मी अक्ष होता है, संयुग्मी अक्ष, इसको हम लोग कहते हैं कॉन्जुगेट एक्सिस, कॉन्जुगेट एक्सिस। तो हम लोग कहते हैं कि अतिपरवलय उन बिंदुओं का समुच्चय होता है या उन बिंदुओं का बिंदुपथ होता है जो किन्हीं दो निश्चित बिंदुओं से दूरी का अंतर सदैव अचर होता है। तो मान लेते हैं ये पॉइंट्स क्या है आपका एफ वन है नाभि, ये जो फोकस एफ वन है और ये फोकस क्या है एफ टू, मैंने इसको मान लिया। तो अगर ये hyperbola है ये पॉइंट्स, तो इस पर एक कोई मैं पॉइंट्स मान लेता हूँ, मान लेते हैं यहाँ पे P है। तो हम लोग इसको सिद्ध करने का प्रयास करते हैं कि वास्तव में यह जो P से एफ टू तक का जो डिस्टेंस है पी एफ टू और माइनस पी एफ वन, ये क्या आना चाहिए, अचर आना चाहिए। तब हम लोग जो है इसको क्लियर कर पाएंगे कि हाँ भाई यही hyperbola होता है, अतिपरवलय होता है। क्योंकि अतिपरवलय वही बोलता है कि किन्हीं दो निश्चित बिंदुओं से दूरी का अंतर सदैव क्या होना चाहिए, अचर होना चाहिए। तो P से एफ टू तक का हम लोग डिस्टेंस लेते हैं, तो यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस C है और यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस क्या है, A है, तो C plus A हो जाएगा। पी एफ वन का डिस्टेंस लिया जाएगा तो यहाँ से यहाँ तक C है और ये इधर वाला घटा देंगे P से यहाँ तक का, माइनस का ए। तो अगर मैं इसको सॉल्व करूँगा तो मुझे फाइनली क्या मिलेगा, c plus a minus c और प्लस का ए। देखिए ये कट के यहाँ हमें क्या मिल गया, टू ए मिल गया। तो इस बात से हमेशा ये सिद्ध हो जाता है कि जो अतिपरवलय होता है किन्हीं दो निश्चित बिंदुओं से दूरी का अंतर जो होगा वो हमेशा क्या होगा, कांस्टेंट होगा, अचर होगा। तो मान लिया गया है कि इस पर एक कोई दूसरा बिंदु है, इसका मैं स्टैंडर्ड इक्वेशन आपको दिखा रहा हूँ, मैं लिख देता हूँ standardequationofhyperbola, hyperbola अतिपरवलय का मानक समीकरण, अतिपरवलय का मानक समीकरण। तो अतिपरवलय का जो मानक समीकरण हम लोग निकालने के लिए हम लोग क्या एक पॉइंट्स यहाँ पे एज्यूम करते हैं P1, और इसको मैं नाम दे देता हूँ x कामा वाई। तो इसका मतलब ये हो गया, ये यहाँ से इस फोकस से जो इसका डिस्टेंस होगा P1 का और P1 से जो F2 का डिस्टेंस होगा, दोनों का अंतर कितना होना चाहिए, कांस्टेंट होना चाहिए। इस बात को हम लोगों ने प्रूफ कर चुका है। तो हम लोग क्या यहाँ पर लिखेंगे, P1 F2 minus P1 F1 किसके बराबर, टू ए के। तो डिस्टेंस ऑफ P1 लिया जाएगा, P1 F2, तो x ये माइनस का है तो क्या हो जाएगा, x plus सी का होल स्क्वायर प्लस ये y minus क्या हो जाएगा, जीरो का होल स्क्वायर हो जाएगा, minus root over P one F one, तो x minus c, x minus c का होल स्क्वायर प्लस ये y <coughs> minus zero हो जाएगा, y minus zero का होल स्क्वायर इक्वल टू कितना, two a. Now we can write both side squaring we get, दोनों तरफ जब इसका स्क्वायर करेंगे तो आपको क्या मिलने वाला है, आपको मिलेगा x square upon a square minus y square upon, actual में यहाँ पे आपको मिलने वाला है c square minus a square और बराबर क्या, वन। तो हमें पता है, चूंकि हम लोग जानते हैं कि जो c square minus a square होगा वो किसके बराबर होता है, बी स्क्वायर के। तो ये जो दिया गया समीकरण है, इस समीकरण जो हमको प्राप्त हुआ है दोनों तरफ वर्ग करने पर, इसको हल करने पर हमको यही समीकरण मिलेगा। तो इस समीकरण में हम लोग इसका मान पुट कर देंगे तो हमें एक नया इक्वेशन मिल जाएगा, x square upon a square minus y square upon b square equal to one. This is the standardequationofhyperbola. This is standard, standardequationofhyperbola, hyperbola. ठीक है, यहाँ पे आपको ध्यान देने योग्य बात है, यहाँ पे जो c होता है वो c greater than a होता है। ठीक है, इसमें hyperbola में। अब हम लोग इसके लिए, हम लोगों ने ये तो देख लिया, इसका जो मानक समीकरण हम लोगों ने निकाल दिया। अब इसमें हम लोग निकालते हैं इसका जो इसेंट्रिसिटी होती है, इसकी जो उत्केंद्रता होती है वो कितनी होती है, उत्केंद्रता, उत्केंद्रता को बोलते हैं इसेंट्रिसिटी, इसेंट्रिसिटी। तो ई से रिप्रेजेंट करते हैं। ई क्या होता है, सी आई सी अपॉन ए का रिलेशन होता है। यानी उत्केंद्रता क्या होता है, तो अतिपरवलय में जो उत्केंद्रता होता है वो एक्चुअल में नाभि और उसके शीर्ष का रेशियो होता है। यहाँ पर मैं लिख दे रहा हूँ, ये नाभि है और ये आपको क्या दिया है, ये शीर्ष है। तो नाभि और शीर्ष का जो अनुपात होता है वही उत्केंद्रता होता है। Now we can write C equal to A E आपको मिल जाएगा यहाँ से। अच्छा, ये हो गया। इसके बाद हम लोग नाभि लंब की लंबाई के लिए भी फार्मूला निकाल लेते हैं। नाभि लंब की लंबाई, लेटस रेक्टम ऑफ hyperbola, तो इसको हम लोग ऐसे बोल सकते हैं लेटस रेक्टम। नाभिलंब की जो लंबाई होगी वो क्या होगी, यल, यल बराबर होगा B square upon A, B square upon A इसका क्या होगा, नाभिलंब की लंबाई होगी। तो अगर मैं इन सभी बातों को अच्छे से इंक्लूड करके एक जगह मैं लिख दूं तो नोट में कुछ मेरे पास पॉइंट्स आ जाते हैं और इन्हीं पॉइंट्स को हमें दिमाग में रखना होता है, जिससे हमारे सारे सवाल बहुत आसानी से बन जाते हैं। तो पहले मैं इसके मानक समीकरण का बात करूं तो x square upon A square minus Y square upon B square बराबर वन, ये इसका अतिपरवलय का जो मानक समीकरण होता है, standardequationofhyperbola, जो मैं अभी सामने लिखा हूं। दूसरे नंबर पर इसका जो वर्टेक्स होता है, इसका जो शीर्ष होता है, शीर्ष मैं लिख देता हूं यहाँ पे वर्टेक्स, इसका जो शीर्ष होता है वो plus minus A comma zero <coughs> zero होता है, ठीक है। थर्ड पॉइंट, इसका जो नाभि होता है, जो फोकस होता है, फोकस, इसकी जो नाभियाँ होती हैं वो plus minus C comma <coughs> zero होता है। चौथा पॉइंट, इसका जो क्या कहते हैं अनुप्रस्थ अक्ष होता है, यानी ट्रांसवर्स एक्सिस, अनुप्रस्थ अक्ष, तो इसका अनुप्रस्थ अक्ष कितना होता है, टू ए होता है। क्लियर है। हम्म और इसका जो संयुग्मी अक्ष होता है फाइव नंबर, संयुग्मी अक्ष कॉन्जुगेट एक्सिस, ये कितना होता है, टू बी होता है। और भी कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं इसमें, पाँच नंबर का हो गया और ये छठा नंबर का पॉइंट्स आपको ये दिमाग में रखना है, जो नाभिलंब की लंबाई होती है, नाभिलंब की लंबाई एल बराबर बी स्क्वायर अपान ए। लेकिन अगर हम लोग इसके कुल लंबाई की बात करेंगे, कुल लंबाई, तो एल में टू एल से गुणा हो जाएगा, अर्थात टू एल का मान जो हो जाएगा वो टू बी स्क्वायर अपान क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। तो ये होती है नाभिलंब की कुल लंबाई, और ये जो मैं ऊपर लिखा हूँ ये नाभिलंब की क्या होती है, लंबाई होती है। तो ये है हम लोगों का hyperbola के लिए पूरा का पूरा जो भी इसमें था, मैंने आपको पूरा का पूरा बता दिया। पूरा इसका मैंने आपको EQUATION DERIVE करके दिखा दिया कैसे आता है। फिर जो है इसमें उत्केंद्रता क्या होता है, नाभिलंब की लंबाई क्या होती है, इन सभी पॉइंट्स को आपको दिमाग में रखना है। अगर आपको इतना पूरा का पूरा ये सब क्लियर है तो I hope आपको कोई परेशानी आने वाला नहीं है, ठीक है। तो thanks for watching this video. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा मित्रों में शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका लाभ उठा सकें। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, नमस्कार।